हुकम देव नारायन यादव सभापती में हो दे लोग सभा का के इस चैनल पर हिंडूस्तान के खाओं गरीव किसान के लोग भी जिनके घर में यह टिवी है वो इसकी कारबाई को सुनते हैं देखते हैं और इसमें दिल्चस्पी लेते हैं और उनके भी मन के अंदर और पेट के अंदर जो भूख है इस दोनों भूख की सांती करने के लिए इस लोग सभा में कितनी भास होती है और सरकार उसके प्रती कितनी सजग है और सहानभूती रखती है यह भी इस देश के लोग परत्यक्ष रूप से देखते हैं इसी लिए इस लोग सभाद चैनल जिनने चलाया था उनको हिर्दे से धन्यवाद कि भारत के गाउंगरी किसानों को भी लोग सभाद का प्रतेक्ष धर्शन हो पा रहा है अभी हमारे साथी हरीश जी राजस्थान के रेगिस्तानी इलाके के दुखदर्द के बारे में बता र और वहां के हमारे दो नेता थे मान्य कुंभा राम आर्ट जी और दौलत राम सारन जी और लाल चन टुडू जी दुडी ये तीन हमारे नेता थे जब चोधरी डेवी लाल जी के साथ नीमका थाना से निकलते थे तो सीकर, चूरू, जालोर, बारमेर, पोखरन, विकानेर य साम मैंने उनके साथ जात्रा की है और रात्री विश्राम भी किया है, चोधरी डेवी लाल जी मुझे ले गए, एक बार जा रहे थे पोखरन, तो उन्होंने कहा कि तुमने धानी देखा है, हमने कहा मेरे ये धर तो धानी होती नहीं, तो देखेंगा कहां से, तो कहां चल त मुझे धानी दिखाता हूँ, सरक के किनारे एक फूस का बड़ा-बड़ा मकान छपर, जिसको आज काल के अगर दिल्ली में कहते हैं कि ये खी के साथ उसमें डाइनिंग हॉल, सब हॉल बना रहता है, उसी तरह ये कम था, देवी लाल जी कहें कि चल इसमें, ओ हमारे कोई अ और उसको कहा कि बता तेरे क्या-क्या घर में डाता है, उससे निकल करके आया, मैं इसलिए कहा, रास्ते चलते उन्होंने कहा कि तुन्हें टांक का पानी पिया है, मैंने कहा, मैंने जीवन में देखा नहीं तु पिया कहा, उन्होंने एक गाउं के किनारे, एक सरक के किनारे एक घर में ले गए और कहें कि तू रसी और बाल्टीला और उस ताका में से जाके पानी निकाले फिर मुधे बताए कि कैसे इताका किस लिए बनाया जाता है और किस तरह बरसात का पानी इसमें जमा करते हैं लोग गुजारा करते हैं तो कुछ परतक्षी करन परतक्षी करन उ के साथ घुमने के लिए इसलिए मैं अपने उन्यताओं को धन्यबाद देता हूं कि उन्हें ने राजस्थान के उस्रेगस्तानी इलाकों में मुझे भी भर्मन कड़ा के गाओं गरीव किसान मज़ुर के दुखदर्द को दिखाया था मैं इस बात को उठाना चाहता हूं कि इसी सदन में इलाके के पिछड़ापन पर कांग्रेस के शिरिमती रतना सिंग जी का परस्ता हूआया सत्पाल महराज जी का एक प्रस्ता हुआया, रंजन जादव जी का प्रस्ता हुआया, भुला प्रसाथ सिंजी का आया, बैजंध पंडा जी का आया था इसी तरह अनेक इलाके के साथियों का इसी लोकसभा में छत्रिये विसमताओं को दूर करने के लिए प्रस्तावाया इसे यह संसत में बहस के द्वारा सिद्ध हो जाता है कि भारत वर्स में छत्रिये विसमता है समाजिक विसमता है आर्थिक विसमता है और इन विसमताओं के उपर समगरता में चिंतन करके अगर निदान नहीं निकला गया तो भारत के ये सभी पिछरे इलाके एक न एक दिन विद्रोह की अगनी की जुआला में जलने लगेंगे इसलिए मैं संसत के मारफ़ सरकार से अगरह करना चाता हूँ जोजना आयोग से जोजना आयोग पर विश्वास कम है महराद इसलिए कि योजना आयोग योजना नहीं बनाती है न मेरे लिए न अनुसुचिजाती के लिए न किसान के लिए न मजदूर के लिए न गाउं के लि जो बिस्व बैंक के साथ उनका बीच में आज का लेक नाम आ गया है जो इक कलक्टर साहब रहे हुए जानते होंगे बीच में सब्दाए हम को कहते हैं कि आज हर जोजना में एक कंसल्टेंट निक्त किया जाता है तो मैं मंत्री बना था भारत सरकार में सिपिंग भाग में तो मैं खोजता था कंसल्टेंट कुन पढ़ानी का नाम है एक ये कुन पद है कंसल्टेंट तो कहा ये बीच में जोजना का डिपी आर बनाते हैं ये जोजना का अपरारूम तयार करते हैं मैंने का इसको बहाल कुन करता है तो कहा ये बहाल है जिसके हम कर्जा लेते हैं कर्ज लेते हैं उसी के दौरा बहाल है तो मैं अंतर ध्यान लगाया हमने कहा कि वह गाह में जिसको दलाल कहते हैं वह यहां कंसल्टेंट है कंसल्टेंट माने वह विसु बैंक के साथ कंसल्ट करते हैं और जोजना योग में जाके करते हैं आद दोनों के कंसल्टेशन में जहां एक मीटिंग पॉइंट होता है वह तैकरा के योजना को पास कराते हैं और वर्ल्ड बैंके बिस बैंके करजे से योजना बनती है योजना चलती है और बीच में क्या होता है नहीं होता है महराज वह हम और आप जान नहीं पाएंगे क्योंकि इतना उपर का खेल है कि अगर उस खेल को हम देखने लगेंगे तो कई जनम जनमना पड़ेगा इसका कोई पता नहीं है इसलि केवल सहरों के किनारे बिकास के लिए बनाई गई है और जितने सहर बसाए गए हैं इस दिल्ली में चलिए पंजाबी बाग दौलता बाग कौन कौन बाग ये मीना बाग ये बाग का क्या मतलब है ये कभी बाग रहा होगा कभी गाउं रहा होगा कभी किसान रहे होंगे और इ पसादी गई, उनके बच्चों को उजार के भगा दिया गया, वो भिखमंगे बन गए, वो गाउं में चले गए, वो निर्धन इर्वल बन गए, लेकिन ये बड़े-बड़े कोल्निया बनाई गई, बड़े-बड़े मकान बनाय गए, बड़े-बड़े अफसर को उसमें लक्री लगाया गया चप के ऊपर लक्री लगाया गया स्रीमान उस गाव में बसने वाले लोगों को खंभा के लिए लक्री नहीं चपड के लिए लक्री नहीं एक चुल्णा के जलावन के लिए लक्री नहीं यहां इट के मकान को लक्रियों से सजाया गया है और पढ़्याव विगर रहा है जो पढ़ियावरन को सबसे जादे नुकसान पहुंचाते हैं तो इसलिए मेरी विनम्र प्राथना है कि भारत वर्ष में इन विशंताओं को मिचाने के लिए समगरता में चिंतन होना चाहिए जितनी छत्रिय विशंता है राजस्थान के साथ ही हमारे बोल रहे थी आप उन्ह इलाखे के ऊपर में अगर समाजिक में सेलिस्टर करिए तो उन अब इक्सेक इलाकों में पहारों में जंगन में रेगिस्तान में और चाहे विहार का उत्तर विहार का क्वोसी का पुर्णिया मध्यपूरा सहरसा सुपोल कठियार किसंगन इस इलाके के जाकर के अगर वहां का समाजिक परिवेस देखिए तो उसमें अधिकतर लोग बसने वाले हैं वो पिछरे बढ़के हैं अनुसुचित जाती और जन जाती समाज के हैं पहारों में जंगल में तो आसी बसते हैं और उन जैसल मेर के इलाके में बार मेर के इलाके में रेगिस्तानी इलाकों में देखिए तो वही लोग बसते हैं जो उस रेगिस्तान के तपती धूप को बरदास्त कर सकते हैं जो उस लू में ठाहर सकते हैं और सबसे ज़्यादा उस सिमा पर है और उस पर अक्रमन भी सबसे जादे, हिंदुस्तान के अगड़ इतिहास को निकाल के देखिए, तो हिंदुस्तान में जितना भी अक्रमन हुआ है, सब उसी पच्छिम तरफ से उर्गस्तानी इलाके से हुआ है, और वहां के लोगों ने उन अक्रमन कारियों से मुकाबला किया है, इसलि इतिहास देश का साकर कचिन छुधा की मार नमन तुम्हें मेरा सतवार ऐसे जो लोग हिंदुस्तान में रहे हैं जिन्हों ने इसका देश की रक्षा की जिसके लिए अपने प्रान कमाए आज वो भूखे हैं उनके संतान नंगे हैं असिक्षित हैं उनको कुछ नहीं है क्या इस इलाके में नहीं होगा मैं जोजना आयोग से सरकार से मांग करना चाहता हूँ कि जो हिंदुस्तान का मर वह सहली स्थ है लिए रिफिस्तान का इलाका है बंजजर जमीन है कंक्रीलि जमीन है जहां कुछी नहीं पंदा होता ऐसे घएरुप जाव जमीन में महावल मिस्र जी समापती जी जरा रोकी है मंतरी जी इसके नदी का आकर लोग डिस्टर्ब करते हैं संजोग से तो एक संजोग से तो गुलाम नभी अजाज साहब रचे हैं साहब और हम तो गए थे जब सिरी नगर इस बार टुइलिफ गार्डन में गए अदो चार काम देखा यह मुखमंतरी बने थे लोगों ने परसंसा की तो मैं बहुँ संदर बनाया है आप त्विलिफ काड़न यह मुखमंतरी बने थे उतने दी कुछ कर के आए हैं जो सिरी नगर में लोग नाम ले रहा है मैं ट्विलिफ गाजेन में घूमा लोगों ने आपकी परसंसा की साहब और आपकी परसंसा की तो हम Congress Party की नहीं सिकाय तो जरूर करेंगे लेकिन Congress Party में अच्छे काम करने वाले लोग हैं तो उनकी परसंसा भी करना करेंगे हम तो हम तो दिनकर जी के उस स्रहके राहि है पुझ निय को पुझ मानने में जो बाधा करम है वही मह का अहंकार है वही मनुज का भ्रम है इसलिए अच्छे काम करने वाले के अम पूझा करेंगे आप से मेरी बीनम्र प्रार्थ नहां है aha कि जो बंजर है, पथरीली है, कंकरीली है, गैर उजाव भूमी है, जहां भिकास नहीं गया है, आप उस इन आकों में वो दोगी करन नहीं कर सकते हैं, क्या? इसी संसद में बोलते हुए समाजबादी नेता डाक्टर राम नहर रोहिया ने इस परसुन को छेरा था, उन्होंने कहा था, कि जो अभिक्सित इलाका है, उस रेकिस्तान बाले इलाके में, बंजर पथरीले इलाके में, आप जाके उद्योग खड़ा करो, जब उद्योग लेंगे, तो बड़े बड़े उद्योग पती उसमें मोज करेंगे, अफसर में मोज करेंगे, आजाद सहाब, लेकिन चाय की दुकान, पान की दुकान, भुजा की दुकान, खुचे की दुकान, छोटे से धाबा की दुकान चला के तो हमारे बच्चे और हमारे बहुवेट प्रिष्यों को रोजगार मिलेगा है रोजगार मिलेगा वहां तक अगर सरके जाएंगी तो इलाका का विकास होगा किसलिए नहीं उधा बनेगा उद्योग इसलिए को इलाका विक्सित नहीं है आप मैं कहता हूँ इसलिए नहीं उलाका विक्सित है क्योंकि वहाँ उद्योग नहीं है वहाँ व्यपार नहीं है वहाँ व्यवसाय नहीं है वहाँ रोजगार नहीं है NCR बनाते हैं दिल्ली के चारो तरफ हर्याना से लेके सब जगा एक नंबर तीन फसला जमीन उपजाओ किरसी भूमी को उजारते हैं और जहां कुछ नहीं पैदा होता उस रेगिस्तान के इलाके में करखाना नहीं बैठा सकते हैं रिफाइनरी नहीं लगा सकते हैं वहां रेलगारी की जाल नहीं पिछा सकते हैं वहां सरकों को नहीं ले जा सकते हैं वहां अच्छे इस्कूल नहीं बना सकते हैं क्या नहीं बनाएंगे कि पॉलिटिकल प्रेसर नहीं है वहां भोकल लोग नहीं है जहां पॉलिटिकल प्रेस अज़ी में सभी अखबारों में dispatch पर dispatch लिख देंगे बंजर को उवजाओ बना दे उवजाओ को बंजर बना दे यही तो अज़िया का खेल है और यही आज की अखबार का भी मेल है बाकी तो कुछ हम देख नहीं पाते हैं इसलिए आप से मेरी बिनम्र प्रार्थना है कि जो अब इक्सित इलाका है उसको विख्षित करने के लिए जोजनायोग जोजना बनावे कभी जोजनायोग में किसी MP से जनोती देना चाहता हूं कि भारत सरकार किसी को नहीं परनवाबू अर्थसास्री बित्मंत्री है उन्हीं की अध्यक्स्ता में योजनायोग का वो अर्थसास्री आवे और हुकुम देव नरायन जादव जैसा अर्थसास्र साधारन ग्यान रखने बला किसान बैठे मेरे सा बहस करें मैं जोजनायोग के उस अर्थसास्री को एक बार नहीं तीन बार प्रास्त कर दूँगा इसलिए उनकी द्रिष्टी और मेरे द्रिष्टी में फरक है उनकी द्रिष्टी गाणा मों उन्मुखी नहीं है गरीबों उन्मुखी नहीं है किसान मों उन्मुखी नहीं ह दलित उनमुखी नहीं है निर्धन निर्धन के परति उनमुखी नहीं है इसलिए दृष्टी कभीरदास ने कहा जो दर्सन करना चाहिए तो दर्पन माजत रहिए दर्पन में लागा काई तो दर्स कहां से पाई यह जो हमारे योजना बनाने बाले हैं उनके हिर्दाय में वो मजदूर की तस्विर नहीं है इसलिए भारत का यह इलाका पिश्रा रह गया और भारत का इतना समाज पिश्रा रह गया सभापती महोदे राम चरित मानस के दो चार चौप दो एक चौपाई कहके मैं अपनी बात को जादे लंबा नहीं करूगा हमारे साथी अर्जुन राम मेहवाल जी बोलेंगे राजस्थान के हैं और सभागे से यह आईए सबसर भी रहे कलक्टर साहा भी रहे तो इन्होंने देखा भी होगा इनको दोनों अनभव है हनमान जी गय थे जब लंका में तो उस समय उन्होंने पर्णन किया है मंदिर मंदिर प्रतिकर सोधा देखे जहत अगनित जोधा गयों दसानन मंदिर माही अति विचीत्र कही जात सोना ही सयन किये देखा कपिते ही मंदिर महु नदीख बैदे ही उसी तरह मैं ग्राम पंचाज का 1909 में परधान बना था बडाक का परधान बना जिला परशत का द्हक्ष बना तीन बार विधान सभा का सधस्य बना लोग सभा राज सभा को देखा दो बार भारा सरकार का मंत्री बना गाउं से चला था मेरे पिताजी और आठ चाचा चार चाचेरा भाई सोतंत्रा संग्राम के सेनानी थे गोद में लेके मेरी मा भाग गई थी अपने नहीं हर अंग्रेज ने घर जलाया था मेरे चाचा जी कांग्रेस के सबसे बरे निता थे प्रथम जिलापरसत के सदस बने थे भाई शियर्मेन बने थे मैं उस इलाके की बात मैं करता हूँ कि जब भारत बरस के उसमस्याओं को देखा मैं गाउं से चला ठीक बात है सहाब मैं आपके तरफ आने को तयार हूँ बस कर लो कर लो मैं आपके साथ आजाना लेकिन इस इंजन बाले गारी पर नहीं बेठोंगा सभापती जी जिसकी दुर ग्वाटना होने वाली है तो ने जान के दुर खटना ग्रस नहीं होना चाहता हूं इसलिए उस पर नहीं बैठूंगा उस रेलगारी पर ये आप से मेरी विनम्र प्रार्थना है कि मैंने सब देखा खेट को देखा खलियान देखा निर्धन निरबल को देखा ग्राम पंचाज से लेकर के लाल किला तक देखा सभी को देखा लेकिन किसी के दिल में गाओं गरीव किसान के लिए प्यार नहीं देखा दिल में दर्द नहीं देखा दिल में पीडा नहीं देखा आपने अभी भोसना की थी ग्रामिन स्वास्त योजना चला रहे हैं और सभी प्रखंडों में वो मोबाइल भाइन भेज रहे है बड़ी आपकी क्रिपा है सा मोबाइल भान भेज रहें लेकिन वो खराब होगा तो मरमत कोन कराएगा उसमें डीजल कोन देगा ड्राइबर का बेतन कोन देगा और चले जाएए तो हिंदुस्तान के सिभिल सर्जन के कारजाले में सबसे जादे गारियां सर रही हैं करोरो करो करिस करना बड़ा कठीन है हिंदुस्तान के नीती यही बनी है सरकारी योजनाओं की बच्चे पैदा करते चलो भला करेगा राम बच्चे तो हम जोजना हम बनाएंगे लेकिन उस जोजना को पालं कुन करे एस्टेट गवर्मेंट राज सरकार परे कमाल है तेरा बच्चा ह अधुद्ध पिलावे हम बच्चा है तेरा खाना खिलावे हम बच्चा अगर पैदा करके देते हो तो इसके उसी तरफ परविश करने का इंतिजाम करिये साहाब नहीं तो यह बच्चे क्यों पैदा करते हो आप से मेरी विनम्र प्रार्थना है अपनी बात को समाप सभापती महोदे कि हिंदुस्तान रो रहा है हिंदुस्तान के आँख में आशू है आप उस राजस्थान में जाओ बिहार को इस इलाके में जाओ उरिसा की इलाके में जाओ जहां हमारे साथियों ने कहा और हमारे बिहार में तो रोज सबेरे ऐसे औरते खड़ी हो जाती है काली माई के सामें और रोज प्रार्थना करती है अविरल आंसु वहे नैनन से अब तो किर्पा करो कि उनकी आखों से निरंतर अविरल अंसुरू की धारा प्रभाहित हो रही है वो पीरा है वो दर्द है आपके अंदर वो चेतना पैदा करिये मैं इसलिए आपसे प्रार्थन प्रद है अपनी पीरा भी सुना रहे थे और एक दर्जन बार उन्होंने सरकार को धनेबाद भी गिया वहीं नहीं कहा कि दोनों एक साथ कैसे हो जाएगा साहब यह तो गलत बात है एक बार मैं दुकान में गया एक जबी को देखा हमने कहा इसमें क्या है कहा इसमें एस पावडर तो हमने कहा कि कमाल की दुनिया है बरे लोगों की यह सानुख को यह खिट अभी में बंद करते हैं उसी तरह हरीज जी थे एक तरफ एक दरजनबाद सरकार को धनबाद भी देते रहे और एक तरफ अपने पिछिरे पन पर आसू भी बहाते रहे मैं हरीज जी से प्र एक प्रोट फएका बारीनी की जोख के निकलो और जिस दिन हम खड़े हो जाएंगे उस दिन हम अपनी संकर की त्रिनेत की जोखा में इस विवस्था को जलारा कर देंगे और ऐस रा को अपने से अरीन में लेपेट लेंगे और एक नए भारत का निर्मान करेंगे real it